आप सबको स्वागत है। आज हम 13 जुलाई की आशीर्वाद की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। एक तृप्त आत्मा वो आत्मा है जिसे दुनिया और दुनिया की चीज़ें, वस्तुएं, पदार्थ और व्यक्ति से इच्छा कम होती जाती है। जितनी इच्छाएं कम होती हैं बाहर की दुनिया से, उतनी आत्मा तृप्त होती जाती है। तो परमात्मा कहते हैं कि सर्वशक्तिमान के साथ, मुझ सर्वशक्तिमान के साथ में अगर आपका कनेक्शन है तो आप आत्मा तृप्त रहेंगी। तो परमात्मा कहते हैं सर्वशक्तिमान के साथ की अनुभूति द्वारा सर्व प्राप्तियों का अनुभव करने वाले तृप्त आत्मा भव। उनके साथ की अनुभूति द्वारा जहां सर्वशक्तिमान बाप है वहां सर्व प्राप्तियों का अनुभव स्वतः होता है। जैसे बीज है तो झाड़ समाया हुआ है, ऐसे सर्वशक्तिमान बाप का साथ है तो सदा माला माल, सदा तृप्त, सदा संपन्न होंगे। तो बीज में सारे झाड़ की नॉलेज है। आपने बीज बोया और सारा का सारा झाड़ आस्ते आस्ते उगना शुरू हो गया। वैसे परमात्मा भी बीज है, ज्ञान का बीज है, शांति का बीज है, प्रेम, आनंद, शक्ति, गुणों का बीज है। और उनका अगर हमारे साथ साथ है तो हम तृप्त हैं, हमारे पास में गुण है, शक्ति है, हमारे जो कर्म हैं वो गुणों के अनुसार, शक्ति के अनुसार हो रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली हम संतुष्ट होंगे, हम संपन्न होंगे, संपूर्ण होंगे। लेकिन अगर हमने बिना परमात्मा के संग के साथ में अगर हमने कर्म करे तो हमारे अंदर हमारा मन खाएगा, दिल खाएगा और वो कहीं ना कहीं हमें असंतुष्ट करेगा, हमें कहीं ना कहीं हमें बेकारी महसूस कराएगा। और चाहे दुनिया की सर्कमस्टेंसेस बाहर के हम जितने भी चेंज कर लें, लेकिन अगर हम आत्माएं तृप्त नहीं हैं, परमात्मा के साथ में कनेक्टेड नहीं हैं, तो कहीं ना कहीं हम बाहरी दुनिया से वो सारी तृप्ति लेने की कोशिश करते हैं। कभी किसी बात में कमज़ोर नहीं होंगे, कभी कोई कंप्लेंट नहीं करेंगे। जो आत्मा कमज़ोर होती है, कंप्लेंट करती है, वो कहीं ना कहीं असंतुष्ट है, परमात्मा से उसका कनेक्शन नहीं हुआ है प्रॉपरली, और वो सदा कंप्लीट नहीं हो पाती है आत्मा, क्योंकि वो कंप्लेन करती हैं। उनको हमेशा महसूस होता है कि बाहर की कोई सिचुएशन चेंज हो, ये व्यक्ति चेंज हुआ है, इसका बिहेवियर चेंज हुआ है, ये आत्मा चेंज हुआ है, ये स्थान चेंज हो, तो जाकर के मैं संतुष्ट हूँ, कंप्लीट फील करूँ और मैं खुश रहूँ। क्या करें, कैसे करें, ये कंप्लेंट नहीं। जो तृप्त आत्मा होती वो ये कंप्लेंट कभी नहीं करती, क्या करें, कैसे करें, क्योंकि क्यों समाप्त, क्यों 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 क्यों, ये क्यों हुआ, ये कैसे किया, क्यों वो ऐसे कर रहे हैं, उनको ऐसे समझ नहीं है, क्यों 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 की जो हम क्यों लगा देते हैं, लाइन लगा देते हैं। परमात्मा कह रहे हैं, इंग्लिश वर्ड है क्यों, क्यों और क्यों।
क्योंकि क्यों समाप्त, जो सदा साथ रहते हैं वह चलेंगे ही भी साथ। परमात्मा के साथ हैं, इंसानों का साथ नहीं, परमात्मा का जिनके साथ साथ है, परमात्मा की श्रीमत को मान रहे हैं और प्रैक्टिस कर रहे हैं अपने मन बुद्धि को परिवर्तन करके, संस्कारों का परिवर्तन करने के, जो कि निंदा स्तुति, लाभ हानि, जय पराजय में एक समान हो, वही आत्माएं तृप्त हो सकती हैं, वही आत्माएं परमात्मा से, सर्वशक्तिमान से सारी प्राप्तियों का अनुभव कर सकती हैं, कांस्टेंट और सदाकाल की। तो ये सब कुछ पॉसिबल कैसे है? ये सब कुछ आप आकर के सीख सकते हैं brahmakumaris इसमें। omshanti इसके साथ।